Good morning parents. Today I am with you to discuss the syllabus of second part of nursery class. Let us start. English oral में ए टू जेड लर्न कराएं, A for apple, B for boy और बी फॉर बॉल, ये सब लर्न कराएं आप। अगर घर में कोई भी बुक अवेलेबल है, जैसे इनकी पहली ऑल इन वन होगी, तो उससे बुक रीडिंग भी कराएं। बुक से बच्चे को रिकग्निशन भी होगा। रिकग्निशन में फिर वही आप ए टू जेड का रिकग्निशन कराएं, पिक्चर के साथ भी और विदाउट पिक्चर भी। रिटर्न में क्योंकि बच्चे प्ले से आता है तो प्ले में रिटर्न पे ज़्यादा फोकस नहीं होता, इसलिए स्टार्टिंग में स्ट्रेट लाइन वाले alphabets I L T H P E F और जो भी अदर इजी अल्फ़ाबेट्स हैं वही स्टार्ट कराएं बच्चे को। डिफ़िकल्ट वाले स्टार्टिंग में नहीं लिख पाता बच्चा। इसमें राइम्स के लिए आप यूट्यूब पे सर्च कर लें। थैंक यू गॉड तो इनकी जो लंच वाली प्रेयर है वो है ही, और साथ में एक दूसरी मैंने दी है इनके सिलेबस से ही, अर्ली टू बेड, तो ये यूट्यूब पे आपको मिलेंगी। And flowers, and flowers this is a separate rhyme. तो ये थ्री राइम्स मैंने आपको दी हैं, तो इनको यूट्यूब पे सर्च करके आप बच्चे को ये राइम दिखाएं, बच्चा एंजॉय भी करेगा, साथ में लर्न भी करेगा। वीक डेज, वीक डेज लर्न कराएं और कलर्स नेम भी लर्न कराएं। कलर्स नेम में जो बेसिक कलर हैं red, green, yellow, white and black, तो वही स्टार्टिंग में आप लर्न कराएं, वह उनका रिकग्निशन भी कराएं। कोई भी आइटम आपके पास उस कलर का हो उसको दिखाएं बच्चे को और कलर को रेगुलरली रिकॉग्नाइज कराएं। आइए वर्कशीट देखते हैं। वर्कशीट में इस तरह से आप टू साइड्स पिक्चर बनाकर भी बच्चे को दे सकते हैं मैचिंग के लिए। दोनों साइड पिक्चर होंगी तो बच्चा अच्छे से रिकॉग्नाइज करेगा दोनों तरफ। और जैसे आर है तो आर फॉर रेड से मैच करेगा, सी फॉर कैट से मैच करेगा, बी फॉर बॉल से मैच करेगा। पास पास बनाकर उसको दे सकते हैं आप। लुक, ये पोएम आपकी thank you God. Second poem देखिए, अर्ली टू बेड। ये थर्ड पोएम इज फ्लावर्स। आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो इजीली मिल जाएंगी।
सेकंड वर्कशीट भी आप इस प्रकार से बनाकर दे सकते हैं बच्चों को। Look the picture and circle the correct alphabet. P for pen पे सर्किल करेगा बच्चा, टी ट्री के लिए टी पर सर्किल करेगा। इसी तरह से look the picture and write the alphabet, इस टाइप की वर्कशीट दे सकते हैं आप। बच्चों की बुक में भी एक्टिविटी के फॉर्म में ये इस टाइप से look the picture and circle the correct alphabet किया गया है, तो इस टाइप से भी आप बच्चों को करा सकते हैं। There are so many ways. ध्यान रहे, Nursery class में सिलेबस बहुत धीरे धीरे आगे बढ़ता है, क्योंकि बच्चे को पूरे साल का वही टारगेट होता है। बच्चे बहुत धीरे धीरे लर्न करते हैं, इसमें लर्निंग का प्रोसीजर ज़्यादा फास्ट नहीं होता, स्लो होता है। तो आप पेशेंस से बच्चे को कराएं। मैथ्स में ओरल काउंटिंग वन टू थर्टी या वन टू फोर्टी भी स्टार्ट कर सकते हैं, अगर बच्चे ने वन टू थर्टी लर्न कर ली है ठीक से। बार बार सुनते रहें। रिकॉग्निशन वन टू टेन का ही कराएं। डिजिट लिखकर बार बार बच्चे से पूछें कि बताइए ये क्या है, what is this. Return में फिर वही कंसेप्ट है इंग्लिश वाला ही, कि जो स्ट्रेट लाइन से बनते हैं डिजिट, पहले आप बच्चे को वही इजी वाले डिजिट सिखाएं, one, seven, nine, one zero ten और भी जो दूसरे इजी डिजिट हैं। फाइव को सबसे लास्ट में कराएं क्योंकि फाइव सबसे टफ लगता है बच्चों को। और इसमें एक और वर्क को बच्चा बहुत एंजॉय करता है, draw the balls. Draw the balls में जैसे बच्चे ने थ्री रिकॉग्नाइज करना सीख लिया तो आप थ्री लिखें, बच्चा उसके सामने थ्री बॉल्स बनाएगा। वन लिखें, वन बॉल बनाएगा। सेवन लिखें, सेवन बॉल्स बनाएगा। तो इस तरह से स्टार्टिंग में ये काम आप बच्चे को खुद करके दिखाएं तो फिर बच्चा अपने आप ही करने लगता है उस वर्क को। लुक, इस तरह से बच्चा जब लिखना सीख रहा है तो उसको fill in the blank train की फॉर्म में बनाकर आप दीजिए। वन टू थ्री फोर अपने आप लिखेगा बच्चा। जो हार्ड वाले डिजिट हैं वो आप बना दीजिए। इस तरह से सिक्स टू टेन ये भी फिल इन द ब्लैंक हो गए। ये colour count and write one two three four five, five यहाँ लिखेगा स्टूडेंट। अगर नहीं उसको फाइव लिखना आया है तो डॉट बनाकर फाइव का दे दें, डॉट पर लिखेगा। इसी तरह से ये कप्स भी काउंट करेगा और यहाँ नंबर लिखेगा।
काउंट एंड राइट में ये फॉर्मेट भी बनाकर आप दे सकते हैं। इनमें जो भी डिजिट लिखने में बच्चे को प्रॉब्लम हो रही हो उसे डॉट पर बना कर दें। डॉट के ऊपर बच्चा लिखेगा और जो उसको लिखने आ गए वो विदाउट डॉट दें आप। देखिए सर्किल द करेक्ट नंबर में ये वाला फॉर्मेट आप बना सकते हैं। किसी भी टाइप से अट्रैक्टिव वे में आप बच्चे को बना बना कर दीजिए, बच्चा एंजॉय करेगा। वन आवर से ज़्यादा तो पढ़ता नहीं है इतनी छोटी क्लास का बच्चा, वन या टू आवर ही वो पढ़ पाएगा। देखिए इनकी बुक में भी इस टाइप से की गई है ये activities. Look carefully and do the same. इस टाइप से वन टू टेन लिखकर one two three four five blocks बनाकर आप दे सकते हैं लिखने के लिए। तो ये प्रैक्टिस भी होगी और जो डिजिट या नहीं आए हैं बच्चे को उनको डॉटेड वे में बना कर दें, उस पर लिखेगा बच्चा। अब हम हिंदी पर आते हैं। हिंदी में मौखिक ऐसे अहा तक कराएं, ऐसे अनार, आ से आम ये भी याद कराएं, दिनों के नाम याद कराएं, रंगों के नाम याद कराएं। रंगों के नाम फिर वही आप इंग्लिश वाले हिंदी में कराइए। पहचान में ऐसे अहा तक सारे स्वरों की ठीक से पहचान कराएं। लिखित में आसान अक्षर ही बच्चे को लिखने के लिए दें। ये देखिए मैंने छोटी ई, बड़ी ई, री से ऋषि, ए से एडी, आई से ऐनक, इन पर क्रॉस लगाए हैं। ये बिल्कुल लास्ट में कराएं जब बच्चा इनके अलावा सारे अक्षर ठीक से सीख गया हो। कविताएं मधुमक्खी, बारिश व नन्ही छतरी, ये भी आप यूट्यूब से सर्च करके बच्चे को दिखाएं व याद कराएं। ये मधुमक्खी कविता है, चित्र भी सुंदर बना हुआ है बच्चों की किताब में। बारिश, नन्ही छतरी, तो ये तीन कविताएं दी गई हैं याद करने के लिए, इन्हें बच्चे को याद कराएं। आर्ट में कलरिंग को बच्चा बहुत एंजॉय करता है, तो इस टाइप की कुछ सिंपल बड़ी बड़ी पिक्चर्स बना कर दें और बच्चा कलर करेगा। और देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, ये पेंसिल्स बनाई गई हैं, This is aeroplane helicopter बनाएँ या एरोप्लेन बनाएँ, कुछ भी आप अपनी चॉइस से बनाकर बच्चे को कलर के लिए दे सकते हैं। पेरेंट्स, ध्यान रहे कि कलर करने से बच्चे को पेंसिल की ग्रिप बहुत ही अच्छी मिल जाती है और बच्चा अच्छे से पेंसिल भी पकड़ना सीख जाता है। तो अगर पेंसिल चलाने में बच्चे को दिक्कत है तो कलरिंग वर्क मैक्सिमम कराएँ, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी बच्चे को लिखवाने में। Thank you very much.